Om Birla, दुष्यंत सिंह और satish poonia को क्या जिम्मेदारी देगी भारतीय जनता पार्टी? राजस्थान में शुरू हुई अटकलें और लगातार तीन बार के सांसद सीपी जोशी को लेकर भी चर्चाओं का बाजार गर्म है। उनको प्रदेश अध्यक्ष के पद से हटाने तक की चर्चाएं हो रही है। राजस्थान के चार सांसदों को केंद्रीय मंत्री बनाया गया है, जिनमें से दो कैबिनेट मंत्री, एक स्वतंत्र प्रभार और एक राज्य मंत्री है। चार बड़ी जातियों को यहाँ पर साधा गया है। इसके बाद अब राजस्थान के कई दिग्गज नेता हैं जिनके लिए अलग अलग अटकलें लगाई जा रही है। इनमें चार दिग्गज सांसद और कई विधानसभा चुनाव हार चुके दिग्गज नेता भी शामिल है। प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी, पूर्व केंद्रीय मंत्री पीपी चौधरी और पांच बार के सांसद दुष्यंत सिंह को लेकर चर्चाएं तेज है। वहीं विधानसभा का चुनाव हार चुके दिग्गज नेता डॉक्टर satish poonia और rajendrarathore को लेकर भी सियासी माहौल टाइट है। कोटा से लगातार तीन बार के सांसद om birla को लेकर अटकलें शुरू हो गई है। क्या उन्हें दोबारा लोकसभा का अध्यक्ष बनाया जाएगा या उनको संगठन में कोई बड़ी जिम्मेदारी दी जाएगी, इसको लेकर भी तरह तरह की चर्चाएं हो रही है। वहीं प्रदेश bjp अध्यक्ष और लगातार तीन बार के सांसद सीपी जोशी को लेकर भी चर्चाओं का बाजार गर्म है। उनको प्रदेश अध्यक्ष के पद से हटाने तक की चर्चाएं हो रही है। इसके अलावा पूर्व केंद्रीय मंत्री और तीन बार के सांसद पीपी चौधरी को लेकर भी चर्चाएं हो रही है। पांच बार के लगातार सांसद दुष्यंत सिंह को लेकर भी चर्चाएं तेज है। क्या उन्हें भी कुछ बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी? डॉक्टर satish poonia विधानसभा का चुनाव हार गए हैं, लेकिन उनको लेकर भी कयास लगाए जा रहे हैं। उन्हें हरियाणा का चुनाव प्रभारी बनाया गया था। अब उन्हें राज्यसभा भेजने और संगठन में कोई बड़ी जिम्मेदारी देने की चर्चा है। वहीं rajendrarathore को लेकर भी तरह तरह की चर्चाएं हो रही है।